हेलो प्रेंड्स मैं आमिकल सिंग स्वागत करती हूँ आपका हमारे ओफिशल यूट्यूब चैनल में जैसे कि आपको पता है स्पेशल हिंडी सामानी हिंडी के एक सीरीस स्टार्ट करी है मैंने 500 प्रश्णों की वो भी स्पेशली मद्यप्रदेश चील त्रहरी के लिए है और आज उस सीरीस का 10th day के 10th class है I hope अपनी इसके पहली के classes complete कर ली हूँ क्योंकि कापी सारे महत्पूर्ण प्रश्णों को हल करवाया है उसमें आज की सीरीस में भी हम 30 questions discuss करेंगे हर वीडियो के end में मैं एक प्रश्ण भी पूछती हूँ तो लास्ट वीडियो 9th class के end में जो मैंने प्रश्ण पूछा था पहले चलिए उसे discuss कर लेते हैं तो मैंने एक प्रश्ण पूछा था 270 वे नंबर का प्रश्ण था प्रथवी राज रासो किस काल की रचना है option में था रीती काल, आधी काल, भक्ती काल या आधनिक काल तो आप सभी ने comment box में answer भी लिया था इसका और प्रथवी राज रासो जो है ये आधी काल की रचना है चंदपरदाय द्वारा रचित ये एक रचना ऐसी रचना है जिसमें प्रथवी राज रासो के संपूर्ण जीवन का वर्णन किया गया है तो प्रत्विर राचा, रासो किस काल की रचना है, ये आदी काल की रचना है इसलिए इसका अनुसर हो जाएगा 2nd वाला ये तो हो गई लास्ट वाले प्रशन के बाद, लास्ट क्लास के जो मैंने प्रशन को पूछा था अब हम स्टार्ट करते हैं आज के हमारा फ्रेशन और आज का हमारा पहला प्रश्ण है नभीवग में कौन सा समास है कर्मधारे बहुबरी ही द्वन्द या द्विगू समास तो नभीवग के जो शब्द लिखा है यहाँ पर हाला कि हमने पिछली नौ क्लास में काफी सारे उधारण देखे हैं समास के संदी के और यहाँ पर भी हम एक प्रश्ण मिला है नभीवग शब्द में जैसे कि आपको भी हमेंने बताए है कर्मधारे बहुबरी द्वन्द या दिगू तो इसका आंसर है कर्मधारे समास क्योंकि कर्मधारे समास एक ऐसा समास होता है जिसका दूसरा पद प्रधान होता है और नभ यूवग का विग्रे है नभ है जो यूवग ठीके और इसका भी दूसरा पद प्रधान है इसमें होगा कर्मधाराय समास, बहुबरी ही नहीं होगा, क्योंकि बहुबरी में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, तीसरे वेक्ति के और संकेत करते हैं, द्वंद समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, विगु समास में पहला पद संख्या वाचक होता है, और विग्र कोका प्रयो किया गया है स्वर्ग प्राप्ट में कौन सा ततपुरुससमाज से इसमे है कर्म ततपुरुससमाज क्योंकि इसका विग्रे है स्वंध कोव्राव और कर्म की कौन सी विवक्ति है तो इसके विवक्ति होती है को प्रेशन nummer 273 है सूर्यो दय का सहिव संदी विच्छेर क्या है तो चार उप्शन दिये गए हैं आपके सामने और इसका आंसर है सी वाला सूर्य उदय का सही संदी विचेद सूर्य धन उदय है और इस सूर्य उदय शब्द में कौन सी संदी है तो इसमें है गुण स्वर संदी 274 नंबर का प्रश्णी यहां पर रिपीट हो गया है यहां पर भी सूर्य उदय का सही संदी विचेद बताना है तो इसका आंसर भी C वाला है Question No.275 जूट मत बोलो इस वाकिय में मत में कौन सा निपात है तो ये जो मत है ना इसमें निपात बताना है और निपात क्या होते हैं तो ये अभी के सहायक शब्द होते हैं अच्छा, अभी अभी क्या होते हैं तो ऐसे शब्द जिनका Lingu Wachan और कारप कारण की आधार पर कोई परिवर्टन नहों ऐसे शब्द अवे शब्द कहलाते हैं अब मद शब्द में कौन सा निपात है और निपात इसके क्या होते हैं सहायक शब्द भी कहलाते हैं तो सीमा बोदक है क्या है ये अबधार्ना बोधक है, तुलना बोधक है या निशेद बोधक है तो इसका आणसर हो जाएगा निशेद बोधक, मत शब्द क्या है ये निशेद बोधक निपात है प्रेशन No.276 ही काश आज वर्शा होगी इस वाग कि में काश में कौन सा निपात है? आदर बोदग, सीमा बोदग, विसमयादी बोदग या अबदारना बोदग देखो इस तरह की जो प्रशन होते हैं इस तरह की प्रशन बहुत ही आसान होते हैं अब जैसे इसका आंसर क्या है विसमयादी बोदग विसमयादी बोदक क्या होते हैं, जहाँ पर हर, श, श, उ, रिन, च, यॽ बोदक का प्रयोग किया जाता है तो यहाँ पर काश के बाद एक चिन्द भी लगा है जो की एक पैचान होती है विसमयादी बूदक की इसलिए शका आंसर होजाएगा C वाला 277 नमबर का प्रश्ण है व्याकरण जानने वाला वाक्य के लिए एक शब्द है व्याकरण विशीशर के व्याकरण पंडित व्याकरण या व्याकरण ग्याता तो व्याकरण जानने वाला के लिए एक शब्द है व्याकरण क्या है उसके लिए एक शब्द व्याकरण डिंग हाकना अगर-मगर करना का अर्थ है कपट करना, बहाने करना, इधर के बाद उधर करना या व्यर्थ समय गवाना तो ये जो यहाँ पर लिखा है अगर-मगर करना इसका अर्थ होता है बहाने करना इसका आंसर है B वाला अगर मगर करना का अर्थ है बहाने करना 281 नंबर का प्रशन है शुद्ध शब्द कौन सा है सचीदा नंद कई बार आया हुआ प्रशन है तो चारों अप्शन ध्यान से देखिएगा और शुद्ध शब्द में से है B वाला, सेकिन वाला सचीदा नंद इसी प्रकार से लिखा जाता है 281 नंबर का प्रशन है सनमती का सही संदे विच्षेद तो ये भी कई बार आया हुआ पूछा गया प्रशन है सनमती का जो विच्षेद होता है चारों ही आप्शन आप ध्यान से पड़े और इसका आंसर है सेकिन वाला B वाला सत धनमती सनमती का सही संदे विच्षेद क्या है तो इसका विच्षेद है सत धनमती 282 नंबर का प्रशन है जंगल में लगने वाली आग उसे क्या कहते हैं दावा नल, कामा नल, बढ़वा नल या जठरा नल जंगल में लगने वाली आग को कहते हैं दावा नल क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं दावा नल श्री गड़ेश का विलोम शब्द है विनाश, इतीश्री, श्री राधा या इन में से कोई नहीं तो श्री गड़ेश शब्द जो है इसका विलोम है इतिश्री किसी भी चीज को जब शुरू किया जाता है तो कहते है ना श्रीगड़ेश तो जब स्टार्ट करेंगे तो श्रीगड़ेश और जब भी काम ख़दाम होता है तो वो इतिश्री यानि ये इसका opposite ये इसका विपरीत होगा 284 नंबर का प्रश्ण है प्रत्वी का परयवाची शब्द है रत्न गर्भा, स्वन्ने मै, मै, वसुमती, हिरन, हिरन गर्भा तो इसका आंसर है रत्न गर्भा प्रत्वी का परयवाची शब्द है रत्न गर्भा ठीक है प्रश्ण नमबर 285 नमबर का प्रश्ण है भाशा शब्द संस्कृत के किसी धातू से बना है तो भाशा शब्द पहली जी इस तो संस्कृत का शब्द है और ये किसी धातू से बना है तो भाश, भाश, भास या भाश शामे लास्ट वाला जो option इसमें खलंद भी लगा है तो भाशर शब्द भाशिधातू से बना है इसका आंसर हो जाएगर दीवाला 26 निंबर का प्रश्ण है संदी कितने प्रकारकी होती है 1, 2, 3, 7 तो ये जो संदी है ये 3 प्रकारकी होती है बहुत ही साधारन प्रश्ण है स्वरसंदी, बेंजन संदी और विसर्ग संदी और स्वरसंदी कितने प्रकारकी होती है तो ये 5 प्रकारकी होती है इन में से रस का कौन सा भेध है करुण, रूपक, उलेख या इन में से कोई नहीं तो इन में से रस का भेद है करून, करून एक रस होता है, लेकिन रूपक अलेख रस नहीं होती है, ये अलंकार के भेदे, रूपक और अलेख ये दोनों ही अलंकार के भेदे हैं 288 नमबर का प्रिश्ण है निमने में बताईए कि शर्द में द्वित्व वेंजन है पुनाह उत्साह इलाबाद या दिल्ली देखो द्वित्व वेंजन वे होते हैं जहां एक वर्ण अर्दवर्ण के रूप में होता है और उसी के बाद उसका सेम सब पूरा वर्ण रहता है जैसे मैंने आधा का लिखा है तो उसके बाद पूरा का आएगा आधा चा है तो उसके बाद पूरा चाएगा आधा ला है तो उसके बाद पूरा लाएगा ठीक है तो इसमें हमें द्वित्व वेंजन बताना है, option में है पुना, उत्सा, एलाबाद या दिल्ली और इसका सही आंसर है दिल्ली दिल्ली में है द्वित्व वेंजन चादवनी किसके अंतरगत आती है गोशवर्ण, मूल्सवर, तालब या संयूक्तवर्ण तो गोशवर्ण वे होते हैं जिनके उचारण में नाध याने कंट का प्रयूख किया जाता है और इनमें स्वर्ट अंतरों में कमपन होता है ठीक है और इसका आंसर क्या है जो चादवनी है किसके अंतरगत आती है तो ये संयूक्तवर्ण के अंतरगत आती है संयुक्तो वर्ण में क्या होता है दो विंजनों के मेल से ही वर्ण बनते है ठीक है जैसे शा के बात करें तो ये आधा का और शाशटकोड के मेल से बनता है तो जहां पर दो विंजनों के मेल से एक विंजन वर्ण आता है और ये चार ही होते हैं सायोग तो बढ़ने कहलाते हैं और यह कितनी होते हैं तो इनकी संख्या होती है चार, छासे चत्रे, त्रासे त्रशुल, ग्यासे ग्याने और श्राप 290 नमबर का प्रश्न है जिन शब्दों के अंद में छोटा आ आ आता है उनने क्या कहते हैं जिन शब्दों के अंद में छोटा आता है उसे कहते हैं अकारान और यदि बढ़ा आएगा तो उसे कहेंगे आकारान यदि छोटी ही होगा तो इकारान और यदि बड़ी ही होगा तो इकारान इस तरह के शब्द होते हैं जब आप बचन कर topic पढ़ोगे तो उसमें आपको ये देखने को मिलेंगे सावधानी शब्द में प्रयूक तो प्रत्य है बड़ी, आनी, धानी या चोटी है तो सावधानी शब्द में प्रत्य क्या है? प्रत्य शब्द के पीछे लगता है अब इतने सारे sets हमने solve की हैं आज 10th class है तो अब तो आपको चीज़े clear हो जाने चाहिए प्रत्य कहां लगता है शब्द के पीछे? सावधानी शब्द में कौन सा प्रत्य है? तो सावधान में बड़ी ई प्रत्य लगा है इसमें क्याल प्रत्य है तो बड़ी ई प्रत्य लगा है सावधान में इसलिए इसका answer हो जाएगा A बाला इन में से कौन सा भाववाचक संग्या है? चार option को देखकर बताना है कि निमन में से भाववाचक संग्या क्या है? एक चीज़ और जो भी topic प्रीवियस एर में पूछे गए हैं सारे वही topic ज़रूरी नहीं है कि वही के वही आए एक दो topic ऐसे भी होंगे जो change होकर भी आजाएंगे जो extra में भी आपको पढ़ना पड़ेगा यदि आप SI की त्यारी कर रहे हो हिंदी strong है यदि आपको पूरे 70 नंबर के लिए हिंदी पढ़नी रहती है तो यदि आप उसकी त्यारी कर रहे हो तो कापी easy रहेगा आपके लिए 20 नंबर लाना यहाँ पर तो भावाचेक संगया कौन सी है? ओप्शन में है श्याम, पानी, बचपन या नदी तो भावाचेक संगया है बचपन में इसका अंसर हो जाएगा C वाला 293 नंबर का प्रशन है शिव का विशेशन क्या है? शिवेश, रैल, शेव या शंकर तो शिव का विशेशन है शेव इसका अंसर हो जाएगा C वाला 294 नमबर का प्रशन है हिंदी भाषा का जन्म हुआ है लौकिक संस्कृत से वैदिक संस्कृत से पाली प्राक्रत से या अपब्रांश से और यहीं बात करें, सबसे पहले जिसे संस्क्रिट थी, तो संस्क्रिट पाली प्राक्रत तक संस्क्रिट ही चलती थी, हिंदी के शुरुवात अपभरंश से हुई इसलिए इसका अंसर हुचाएगा D, किस शब्द में आवा प्रते नहीं है, दिखावा, भुलावा, लावा, चड़ावा तो आवा प्रत्य किसमें नहीं है तो लावा में आवा प्रत्य नहीं है बाकि दिख में आवा प्रत्य है बूल में आवा प्रत्य है चड़ में आवा प्रत्य है ठीक है तो इसका आंसर क्या है पहले option देखो लाबदायक अपना पन उपकार पढ़ाई और किस शब्द में उपसर्ग का प्रयूग हुआ तो उपकार उपचो है उपसर्ग है और कर है धातू और इसके मिल से क्या बनगे एक शब्द जो कि है उपकार 297 नमबर का प्रश्ण है इनमें कौन सा शब्द समोह वाचक प्रत्य नहीं है समोह वाचक प्रत्य भी होते हैं केवल साधारण प्रत्य नहीं होते हैं वैसे प्रत्य दो प्रकार की होते हैं कृत प्रत्य और तधिर प्रत्य और इसी में ही आपको पढ़ना रहता है समोह वाच अब इन चार आप्शन में से कौन सा नहीं है, लोग, प्रेस, वर्ग या गड़, मतलब भी समुह ही होता है, और इसमें जो सेकेंड नमबर पर लिखा है ना प्रेस, ये समुह वाचक प्रते नहीं है, बाकि लोग, वर्ग, गड़ ये तीनो ही समुह वाचक प्रते हैं, 298 नमबर का प्रशन है निलम लिकेट में तसम शब्द का चयन कीजिए, खेट, अजीब, उदगम या कोट, तो तसम शब्द जो हैं वो दो शब्दों से मिलकर बनते हैं, तत धनसम और इसका अर्थ होता है उसके समान, उसके समान अर्था संस्कृत के समान, यानि ऐसे तसम शब्द कहलाते हैं और इसका कौन सा उधारन है, कौन सा शब्द है इसका तो जो ऑप्शन नमबर C है, उदगम, उदगम शब्द तसम का शब्द है, ठीक है, प्रशन नमबर 299 है, उश्म और संयुक्त किसके प्रकार हैं, तो उश्म और संयुक्त किसके प्रकार हैं, ए और बी दोनों या इन में से कोई नहीं और ये प्रकार है वेंजन के किसके प्रकार है तो ये वेंजन के प्रकार है आजका लास्ट नंबर का प्रशन है शह कौन सा वियंजन है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है जो शह शलजम लिखा है इसमें कौन सा वियंजन है ये कौन सा वियंजन है उश्म वियंजन, संयुक्त वियंजन, अंताइस सा वियंजन या सपर्श वियंजन कामेंट करके जरूर बताईएगा बाकी वीडियो को आप अपने फ्रेंट के साथ शेयर करें और डेली क्लासेस कंटीन्यू रखें क्योंकि डेली 30 प्रशनों को हम देख रहे हैं और 500 प्रशनों बहुत ही महत्पपूर्न हो जाते हैं और सीरिस कहीं न कहीं सीरिस के यदि बात करें तो 10 नमबर की क्लास है जो कि आज कंप्लीट हो गई है तो अपने फ्रेंट्स के साथ जरूर शेयर करें और वीडियो देखने के बाद इसे लाइक करना ना बूले तो मिलते हैं अब हम हमारी नेक्स्ट क्लास में